Hey everyone, welcome back to another video of life science zoology. इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं बीएससी सेकंड ईयर का पेपर सेकंड यूनिट थर्ड हमने स्टार्ट की थी, जो कि है मसल फिजियोलॉजी के बारे में। इससे पिछले वाले वीडियो में हमने डिस्कस किया था टाइप ऑफ मसल, जिसमें हमने skeletal muscle, smooth muscle and cardiac muscle के बारे में डिस्कस किया था। आज हम पढ़ने वाले हैं structure of skeletal muscle fibre. ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। जब हमने डायग्राम ड्रॉ किया था तो कुछ इस तरीके का डायग्राम आपने देखा होगा। जब हम इसको सिंपल कंपाउंड माइक्रोस्कोप में देखते हैं तो कुछ इस तरीके का आपको स्ट्रक्चर दिखाई देगा, जिसमें क्या है, बैंड प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, तो ये आपको डार्क पोर्शन और लाइट पोर्शन यहाँ पे कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा होगा। जब हम इसको सिंपल कंपाउंड माइक्रोस्कोप में देखते हैं तो कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर हमें दिखाई देता है। ठीक है, तो ये किस तरीके से होता है, ये जो डार्क एरिया आपको दिखाई दे रहा है इसको हम बोलते हैं डार्क बैंड। ठीक है, ये जो लाइट पोर्शन आपको दिखाई दे रहा है इसको हम बोलते हैं लाइट बैंड। तो दो तरीके के बैंड प्रेजेंट होते हैं जब हम बात करते हैं skeletal muscle fibre की, लाइट बैंड और डार्क बैंड यहाँ पे प्रेजेंट रहते हैं, dark band and light band. जो लाइट बैंड है इसे, इसको आई बैंड भी बोला जाता है और जो डार्क बैंड होता है इसको ए बैंड भी बोला जाता है। I stand for isotonic, A stand for anisotonic. ठीक है, तो दो तरीके के यहाँ पे बैंड प्रेजेंट होते हैं skeletal muscle fibre में, डार्क मस, डार्क बैंड और लाइट बैंड। ठीक है, अब अगर हम बात करें स्ट्रक्चर की, तो स्ट्रक्चर कैसा होता है? स्ट्रक्चर होता है लॉन्ग एंड अनब्रांच्ड। अनब्रांच्ड यानी कि यहाँ पे ब्रांचिंग एब्सेंट होती है। ब्रांचिंग किस में प्रेजेंट थी? जब हमने बात की थी कार्डियक मसल की तो वहाँ पे ब्रांचिंग प्रेजेंट थी, लेकिन skeletal muscle fibre में ब्रांचिंग एब्सेंट होती है। और जो स्ट्रक्चर होता है वो कैसा है? लॉन्ग स्ट्रक्चर होता है। ठीक है, skeletal muscle fibre कैसे होते हैं? लॉन्ग होते हैं। तो जो हम टर्म यूज कर रहे हैं फाइबर, फाइबर क्या होता है? ये एक लॉन्ग स्ट्रक्चर होता है। तो हम टर्म सेल यूज ना करके यहाँ पे यूज कर रहे हैं फाइबर। ऑल्दो हम डिस्कस कर रहे हैं सेल ही, लेकिन ये स्ट्रक्चर कैसा है इसका लॉन्ग होता है, तो हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं टर्म फाइबर। ठीक है, तो स्ट्रक्चर बेसिकली इसका कैसा है? लॉन्ग एंड अनब्रांच्ड। अब हम बात करते हैं अरेंजमेंट किस तरीके से होता है। तो अरेंजमेंट के बारे में अगर हम पढ़े तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं मायोफाइब्रिल के बारे में। दो तरीके के मायोफाइब्रिल प्रेजेंट होते हैं skeletal muscle fibre में, कौन-कौन से? पहला होता है प्राइमरी मायोफाइब्रिल, दूसरा है सेकेंडरी मायोफाइब्रिल। प्राइमरी मायोफाइब्रिल कौन सा होता है? मायोसिन। सेकेंडरी मायोफाइब्रिल कौन सा होता है? एक्टिन। ठीक है, तो दो तरीके के यहाँ पे मायोफाइब्रिल प्रेजेंट रहते हैं। ठीक है, primary myofibril and secondary myofibril. Primary myofibril कौन सा है? मायोसिन। सेकेंडरी मायोफाइब्रिल कौन सा है? एक्टिन। ठीक है, तो दो तरह के यहाँ पे मायोफाइब्रिल प्रेजेंट रहते हैं।
अब हम बात करते हैं इनका अरेंजमेंट किस तरीके से होता है, ठीक है। अरेंजमेंट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं जेड लाइन के बारे में। ये जो ब्लू कलर में आपको दिखाई दे रही है क्या है, जेड लाइन, ठीक है। तो ये है जेड लाइन, ये भी जेड लाइन। जेड लाइन से जस्ट अटैच होते हैं एक्टिन प्रोटीन। ये जो आपको रेड कलर में आपको दिखाई दे रहे हैं दोनों ही तरफ क्या है, एक्टिन प्रोटीन, ठीक है। और दूसरी तरफ भी जो जेड लाइन है उसमें भी कौन से कौन, क्या अटैच है, एक्टिन प्रोटीन, जो कि क्या है, सेकेंडरी मायोफाइब्रिल। अब इनका जो स्ट्रक्चर है कैसा है, थिन होता है इस स्ट्रक्चर में, ठीक है। तो इस तरीके से जो है एक्टिन प्रोटीन का अरेंजमेंट होता है जेड लाइन से, क्लियर है। नेक्स्ट हम बात करते हैं मायो, मायोसिन के बारे में। ये जो थिक स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है ये क्या है, मायोसिन प्रोटीन, ठीक है। तो ये मायोसिन है जो कि कैसा है, थिक होता है स्ट्रक्चर में, और एक्टिन कैसा है, थिन होता है स्ट्रक्चर के, स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो जेड लाइन से जस्ट अटैच रहते हैं एक्टिन प्रोटीन इस तरीके से, और ये है मायोसिन, ठीक है। तो इस तरीके से एक्टिन और मायोसिन का अरेंजमेंट रहता है। अब हम बात करते हैं जेड लाइन से लेकर के दूसरी जेड लाइन तक, एक जेड लाइन से लेकर के दूसरी जेड लाइन तक जो पोर्शन होता है, जो बैंड है, इसको हम बोलते हैं सार्कोमियर। तो सार्कोमियर क्या हो गया, एक जेड लाइन से लेकर के दूसरे जेड लाइन तक का जो एरिया है उसे हम बोलते हैं सार्कोमियर। सार्कोमियर क्या होता है, कॉन्ट्रेक्टाइल यूनिट होता है मसल का, ठीक है। तो sarcomere is nothing but contractile unit of muscle, ठीक है। तो सेल में हम पढ़ते हैं सेल किससे बाउंड रहता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन या फिर सेल मेम्ब्रेन से। उसी तरीके से फाइबर की अगर हम बात करें तो यहाँ पे ये किससे कवर रहता है, sarcolemma से। तो sarcolemma क्या है, एक प्लाज्मा मेम्ब्रेन ही है, लेकिन अगर हम फाइबर की बात करते हैं तो हम यहाँ पे टर्म प्लाज्मा मेम्ब्रेन यूज ना करके sarcolemma यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो सेल के अंदर cytoplasm भी प्रेजेंट रहता है, तो हम cytoplasm टर्म यूज ना करके यहाँ पे टर्म यूज कर रहे हैं sarcoplasm. तो sarcoplasm is nothing but cytoplasm, लेकिन हम यहाँ पे फाइबर की बात कर रहे हैं तो हम यहाँ पे टर्म यूज कर रहे हैं sarcoplasm cytoplasm की प्लेस पे, ठीक है। तो ये आप नोट कर लीजिए, sarcolemma एंड sarcoplasm, ठीक है। तो इस तरीके से इनका भी अरेंजमेंट रहता है। अब हम बात करते हैं, ये जो आपको रेड लाइन दिखाई दे रही है ये क्या है, एक मायोसिन उस तरीके से आपको दिख रहा होगा कि एक दूसरे पे हैंग कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन ये एक दूसरे से कनेक्ट रहते हैं। किससे कनेक्ट रहते हैं, ये जो आपको लाइन दिखाई दे रही है इसको हम बोलते हैं एम लाइन, ठीक है। इसको क्या बोला जाता है, एम लाइन, ठीक है। अब हम देखते हैं यहाँ पे किस तरीके से जो है बैंड प्रेजेंट रहते हैं।
अगर आप इस तरीके से स्ट्रक्चर देखते देखते हो तो आपको लग रहा होगा कि एक दूसरे के ऊपर इनका अरेंजमेंट होता है, लेकिन अगर हम इसका सेक्शन लेकर देखेंगे तो इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा होगा हमें। ये है मायोसिन। एक मायोसिन किससे सराउंडेड रहता है? सिक्स एक्टिन से। One myosin is surrounded by six actin, ठीक है। तो ये एक मायोसिन है और इसके चारों तरफ क्या है? सिक्स मायो, मायोसिन, एक्टिन प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है। One two three four five six, ठीक है। तो सिक्स एक्टिन प्रेजेंट रहते हैं एक मायोसिन के चारों तरफ, ठीक है। तो यहाँ पे दूसरा मायोसिन प्रेजेंट है, ये मायोसिन के चारों तरफ भी क्या रहेंगे? सिक्स एक्टिन प्रेजेंट रहेंगे। One two three four five six, ठीक है। तो सिक्स यहाँ पे एक्टिन प्रेजेंट रहते हैं एक मायोसिन के ऊपर। दूसरा मायोसिन अगर की हम बात करें तो ये मायोसिन प्रेजेंट है, इसके बाहर भी क्या है? सिक्स एक्टिन प्रेजेंट रहेंगे। One two three four five six, ठीक है। तो ये आप नोट कर सकते हो कि एक मायोसिन के चारों तरफ क्या है? सिक्स एक्टिन प्रेजेंट रहते हैं। One myosin is surrounded by six actin protein, ठीक है। और अगर हम बात करें एक्टिन की तो मान लीजिए ये एक्टिन है, ठीक है। तो एक एक्टिन जो होता है वो सराउंडेड रहता है थ्री मायोसिन से। एक मायोसिन की अगर हम बात करें तो एक मायोसिन जो है सराउंड रहता है सिक्स एक्टिन से, ठीक है। One two three four five six actin present है एक ही मायोसिन के चारों तरफ। अगर हम बात करें एक्टिन की तो एक एक्टिन सराउंड रहता है थ्री मायोसिन से, वन टू थ्री, ठीक है। एक एक्टिन प्रेजेंट है और उसके चारों तरफ थ्री मायोसिन प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है। तो one myosin is surrounded by six actin and one actin is surrounded by three myosin, ठीक है। ये आप लिख सकते हो। अब हम बात करते हैं बैंड्स की। तो ये जो आपको एरिया दिखाई दे रहा है यहाँ से लेकर के ये, जहाँ पे केवल हम लेंथ की बात करें, मायोसिन की लेंथ की अगर हम बात करें तो इसे हम बोलते हैं ए बैंड, ठीक है। इसे हम क्या बोलते हैं? ए बैंड। तो आप डायग्राम में देखिए जो डार्क पोर्शन प्रेजेंट है, जो डार्क बैंड है वो क्या है? ए बैंड है। इट मीन जहाँ पे मायोसिन प्रेजेंट रहेगा वो कैसा एरिया है? डार्क बैंड है, ठीक है। तो ये तो हो गया वो एरिया जहाँ पे क्या है, हमने कंसिडर किया है मायोसिन की लेंथ को। तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक ये जो एरिया है ये हमने जो है कंसिडर किया है ए बैंड के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे आप पेरीफेरी पे देखिए जो है ओवरलैप हो रहा है एक्टिन का मायोसिन के ऊपर, ठीक है। तो ये ओवरलैपिंग भी हमने कंसिडर की है ए बैंड की अगर हम बात कर रहे हो तो। लेकिन जब हम सिर्फ और सिर्फ इस एरिया की बात करते हैं, यहाँ से लेकर के यहाँ तक, ये एरिया जिसमें सिर्फ और सिर्फ हमने ये वाला एरिया लिया है जिसमें केवल और केवल मायोसिन हमने कंसिडर किया है, ओवरलैपिंग यहाँ पे इंक्लूड नहीं हो रही है, इसको हम बोलते हैं एच बैंड, ठीक है। तो ये तो हो गया ए बैंड और ये हो गया एच बैंड, ठीक है, जिसमें केवल और केवल हमने कंसिडर किया है मायोसिन को, ठीक है। यहाँ पे ओवरलैपिंग हमने कंसिडर नहीं की है, ओवरलैपिंग हमने कंसिडर की है ए बैंड में। तो जिसमें हम कंसिडर कर रहे हैं टोटल लेंथ ऑफ मायोसिन, वो क्या है, ए बैंड है, और जिसमें सिर्फ और सिर्फ हम मायोसिन को कंसिडर कर रहे हैं वो है एच बैंड, ठीक है। और एक दूसरे से किस लाइन से कनेक्ट रहते हैं, मायोसिन एम लाइन से, ठीक है। तो ये हो गया। नेक्स्ट हम बात करते हैं आई बैंड की। तो ये जो एरिया आपको दिखाई दे रहा है यहाँ से लेकर के यहाँ तक, ये क्या है, जहाँ पे क्या है, एक्टिन प्रेजेंट है, ये एक्टिन प्रेजेंट है, यहाँ पे मायोसिन प्रेजेंट है जिसको हमने बोला ए बैंड, यहाँ पे क्या प्रेजेंट है, एक्टिन प्रेजेंट है जिसको हम बोलते हैं आई बैंड। तो इस तरीके से अरेंजमेंट रहता है, जहाँ पे मायोसिन प्रेजेंट है उसको हमने बोला ए बैंड, यानी कि वो कैसा एरिया है, डार्क बैंड है वो, ठीक है। और अगर हम बात करते हैं जहाँ पे एक्टिन प्रेजेंट है उसको हमने बोला I band, it means that is light band, right. तो इस तरीके से इनका अरेंजमेंट होता है, ठीक है। अब हम बात करते हैं, हमने जब डिस्कस किया था तो हमने ये भी देखा था कि जो पेरीफेरी है यहाँ पे जो है न्यूक्लियस प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है। तो न्यूक्लियस का भी यहाँ पे अरेंजमेंट होता है कुछ इस तरीके से। ऑल्दो हमने यहाँ पे वो कंसिडर नहीं किया है क्योंकि हम बस यहाँ पे एक्टिन और मायोसिन का किस तरीके से अरेंजमेंट रहता है वो हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो पेरीफेरी पे न्यूक्लियस प्रेजेंट रहते हैं, हमें पता ही है मल्टी न्यूक्लिएटेड होता है, और जो न्यूक्लियस है इसके पास में प्रेजेंट रहता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है। तो ये मान लीजिए एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को यहाँ पे हम एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ना बोल करके हम इसको सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम बोलते हैं, सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम। अब इसका फंक्शन क्या होता है, जब हम मसल में कॉन्ट्रैक्शन किस तरीके से होता है वो भी हम पढ़ेंगे, तो हम डिस्कस करेंगे किस तरीके से जो है सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम का आ, फंक्शन होता है। यहाँ ये एक्चुअली इसका फंक्शन होता है कैल्शियम रिलीज करता है। अब कैल्शियम किस तरीके से आ, मसल कॉन्ट्रैक्शन पार्टिसिपेट करता है वो हम जब मसल कॉन्ट्रैक्शन पढ़ेंगे तब हम डिस्कस करेंगे। तो ओवरऑल हमने स्ट्रक्चर में किस तरीके से देखा कि skeletal muscle fibre की अगर हम बात करते हैं तो इसमें बैंड प्रेजेंट होते हैं, dark band and light band. Light band को आई बैंड भी बोला जाता है और डार्क बैंड को ए बैंड भी बोला जाता है। स्ट्रक्चर ओवरऑल की हम बात करें तो इसमें लॉन्ग स्ट्रक्चर होता है और अनब्रांच्ड होता है, ठीक है, यानी कि ब्रांचिंग यहाँ पे एब्सेंट होती है। अगर हम इस तरीके से स्ट्रक्चर को देखते हैं तो ये हमें दिखता है कि एक दूसरे के ऊपर ये अरेंज होता है, इनका अरेंजमेंट होता है। लेकिन अगर हम सेक्शन इसका देखें तो हमें पता चलता है कि एक मायोसिन जो है वो सराउंडेड रहता है सिक्स एक्टिन से और एक एक्टिन जो है वो सराउंड रहता है थ्री मायोसिन से, ठीक है। तो इस तरीके से इसका स्ट्रक्चर और इसका अरेंजमेंट होता है। अब बात करते हैं हम बैंड्स की, ठीक है। अगर हम बात करें बैंड की, तो अगर हम पूरा का पूरा लेंथ जो है कंसिडर करते हैं, मायोसिन का लेंथ अगर हम कंसिडर करते हैं तो इसको हम बोलते हैं ए बैंड, ठीक है, जो कि क्या है, डार्क बैंड होता है। अगर हम बात करते हैं सिर्फ और सिर्फ मायोसिन की, ये जो एरिया होता है जिसमें हम ओवरलैपिंग जो हो रही है ये कंसिडर नहीं कर रहे, केवल और केवल मायोसिन को कंसिडर कर रहे हैं, तो वो हो गया एच बैंड, ठीक है। ये जो लाइन होती है जो एक तर-, तरीके से कनेक्ट करके रखती है मायोसिन को, ये जो कनेक्शन हो रहा है किस वजह से हो रहा है, एम लाइन, इसको हम एम लाइन बोलते हैं। और जो ये लाइन आपको ब्लू कलर में दिखाई दे रही है ये क्या है, जेड लाइन। एक जेड लाइन से दूसरी जेड लाइन तक के जो गैप है इसको हम बोलते हैं सार्कोमियर। सार्कोमियर क्या है, कॉन्ट्रेक्टाइल यूनिट ऑफ मसल, ठीक है। तो इस तरीके से अरेंजमेंट होता है। और जो एक्टिन आपको दिखाई दे रहे हैं, ये एक्टिन जिसमें एक्टिन प्रेजेंट होता है, ये बैंड को हम बोलते हैं आई बैंड, ठीक है। तो आई बैंड क्या है, लाइट बैंड है जहाँ पे एक्टिन प्रेजेंट होता है, और डार्क बैंड क्या है, ए बैंड जहाँ पे मायोसिन प्रेजेंट होता है। तो इस तरीके से अरेंजमेंट होता है मायोसिन का और एक्टिन का skeletal muscle fibre में। अब इनका जो है कॉन्ट्रैक्शन किस तरीके से होता है वो जब हम muscles contraction पढ़ेंगे तब हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching this video and I will see you in the next video.